तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आप अपने Samsung गैलेक्सी या फिर कोई से भी Android Mobile में Dynamic island वाला जो फीचर है, जो कि अभी आईफोन 14 प्रो में भी रिलीज किया गया है, कैसे आप अपने Android Mobile में उसको यूज कर पाएंगे या फिर बोल सकते हैं कैसे उसको गेट कर पाएंगे अपने Android Mobile में। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, पहले तो आपको अपने मोबाइल में एक थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है Dynamic island. दोस्तों मैं इस ऐप को एक टेस्टिंग ग्रुप से आपको बता रहा हूँ, अगर आपको ज़रूरत ना हो तो इस ऐप को डाउनलोड ना करिएगा, क्योंकि हो सकता है इसमें कुछ और बग्स भी हो या सिक्योरिटी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। मैं पहले ही आपको बता देता हूँ। बट इसमें जो मैंने इस ऐप के बारे में पढ़ा, इसमें डाटा सेफ्टी में अगर आप जाके देखेंगे तो ऐप वाला क्या कह रहा है, the developer provide this information. यहाँ पर क्या लिखा है उन्होंने कि वो कोई भी डेटा किसी थर्ड पार्टी को शेयर भी नहीं कर रहे हैं और ना कोई डेटा आपका कलेक्ट कर रहा है। वैसे तो सेफ लग रही है, बट बाई चांस मेरी तरफ से आपको सिक्योरिटी के लिए बता रहा हूँ, अगर आपको ज़रूरत ना हो तो इस ऐप को आप यूज़ ना करें। ऐसे ही नॉर्मल यूज़ करना है तो एक आध दिन यूज़ करके आप डिलीट कर सकते हैं। तो मैंने इसको डाउनलोड कर लेना है। आपको इसको क्या करना है, यहाँ से जाने के बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद ये कुछ परमिशन मांगेगा, उनको कुछ परमिशन दे देना है। तो यहाँ पर आपको सबसे बेस्ट चीज़ जो सबसे मेरे को जो लगता है कि आपको सिक्योरिटी के लिए वो दो तीन चीज़ें उसको नहीं देना चाहिए। एक तो फ़ोन डायलर का एक्सेस और एक मैसेज मैसेंजर का एक्सेस उसको नहीं देना चाहिए, क्योंकि मैसेंजर पे ओटीपी आती है और कॉल पे कॉल्स भी आते हैं, तो वो सब एक्सेस ना दो। नॉर्मल सारी ऐप्स के एक्सेस दे सकते हैं जिससे कोई इशू नहीं होता मेरे हिसाब से। बाकी अगर आपको लगता है सिक्योरिटी से रिलेटेड तो आप उसको यूज़ करने से पहले आप अपनी तरफ से पहले उसको वेरीफाई कर लें, उसके बाद ही उस ऐप को यूज़ करें। तो डाउनलोड करने के बाद आपको कर लेना है इसको ओपन। ओपन करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। ओपन करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपके लिखा है डायनामिक स्पोर्ट मिनी मल्टीटास्किंग, यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे ये परमिशन मांगेगा, तो सिलेक्ट सबसे पहले सिलेक्ट ऐप करने को बोलेगा। तो यहाँ पर आप उन ऐप्स को सिलेक्ट करो जिसका आपको नोटिफिकेशन मिले। लाइक मैंने यहाँ पर कैलेंडर सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, कैलकुलेटर भी कर लेता हूँ, क्लॉक कर लिया। जो भी आपको लगता है इसमें आपको जिस जिसकी नोटिफिकेशन चाहिए आप उन ऐप को यहाँ पर सेलेक्ट कर लो। ये सब करने के बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। तो पहली उसके बाद आपको नोटिफिकेशन एक्सेस देना है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ नोटिफिकेशन एक्सेस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ डायनामिक स्लॉट को अलाउ करना होगा। उसके बाद ड्रोन स्क्रीन पे देना है, उसको नेक्स्ट करेंगे तो उसको भी आपको परमिशन देनी होगी, तो उसको भी आपको अलाउ करना होगा। डायनामिक स्पॉट्स को जाके आपको उसको भी अलाउ कर लेना है। एंड डाटा प्रोटेक्शन के लिए आपको यहाँ पर कुछ नो इंटरनेट एक्सेस नहीं ले रहा है, आपको यहाँ पर डन कर देना है। फाइनली यहाँ पर डन हो चुका। अब इसको पहले एक बार रन कर सक रन करके देखते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये प्ले बटन, जैसे आप उस पर प्ले बटन करेंगे तो आपको दिख जाएगा। आप यहाँ से स्वाइप नीचे करेंगे इस पर क्लिक करके, तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ऐसा ये दिखने वाला है। तो देखते हैं एक्चुअली ये कैसा वर्क करता है।
तो दोस्तों जैसा कि आपने उसको इनेबल करनी है, इनेबल करने के बाद जैसे मैंने वहाँ पर इनेबल करा तो मैं यहाँ पर पहले तो खोल रहा हूँ एम एक्स प्लेयर, क्योंकि मैंने एम एक्स प्लेयर को एक परमिशन दे रखी है, तो मैंने यहाँ पर एम एक्स प्लेयर को खोल लिया। तो आप देखेंगे मैं यहाँ पर लोकल में आके मैंने एक अपनी वीडियो को, कोई सी भी वीडियोज़ को यहाँ पर प्ले कर लिया। लाइक मैं यहाँ पर आया, मेरे पास जो भी वीडियोज़ थी मैंने अपनी कोई सी भी वीडियो को यहाँ पर प्ले कर लिया और यहाँ से मैंने ये बैक कर दिया। यहाँ से बैक करने के बाद ये इधर आ जाएगा, मैंने यहाँ से भी उसको हटा दिया। तो आप देखेंगे ऊपर आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा ये चलने का, और जैसे ही आप उसको प्रेस करके रखेंगे तो आपको ऐसा नोटिफिकेशन दिखाएगा। आप यहाँ से प्ले पॉज यहीं से भी कर सकते हैं, और साथ में अगर आपको यहाँ से उसको डायरेक्ट उस वीडियो पे जाना है तो आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो ऐसे आप इसका यूज़ कर पाएंगे। तो एक तो हो गया इस ऐप के थ्रू, अगर आप कोई दूसरी भी ऐप कर रहे हैं तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पर मैप को यूज़ कर रहा हूँ तो मैं आपको एक मैप्स वाला बताता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर मैप्स पे गया, मैप्स पे जाने के बाद मैंने एक यहाँ पर लोकेशन को डालता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर एक लोकेशन डाली है और अब मैं यहाँ से बैक कर दूंगा तो आप देखेंगे वो ऊपर की तरफ भी आपको टर्न का साइन दिखा रहा होगा। आप देख रहे होंगे ऊपर आपको टर्न का साइन दिखा रहा है, साथ में आपको दिखा भी रहा है कितने मीटर बाद वहाँ पर आपको वो टर्न आने वाला है। आप यहाँ पर क्लिक करके रखेंगे तो आपको वो पूरा यहाँ पर ऐसा बता देगा। तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क करता है। ये तो हो गया इसके थ्रू। अगर आपने और कोई भी ऐप चलाएंगे, लाइक अब मैं यहाँ पर जैसे क्लॉक पे जाके मैं एक वो चलाता हूँ, क्लॉक पे गया, क्लॉक पे जाने के बाद मैंने यहाँ पर चलाया स्टॉप वॉच, स्टॉप वॉच पे गया, मैंने यहाँ पर स्टार्ट लैब करा और मैं यहाँ से बैक आ गया हूँ। तो वहाँ पर आपकी स्टॉप वॉच भी चलने लग जाएगी। तो आप देखेंगे वहाँ पर आपको स्टॉप वॉच एक्सेस दिख रहा होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करके रखेंगे तो वो आपको दिखा देगा कि लैब डालना है, स्टॉप करना है, क्या करना है, वो भी कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपको वहाँ पर ले जाएगा। तो यहाँ पर जितनी भी ऐप्स का आप यहाँ पर एक्सेस देंगे, सारी ऐप यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे से चलेंगी। लाइक तो दोस्तों ये Dynamic Island ऐसा ही काम करता है। दोस्तों मैंने आपको जैसा बताया, यूज़ करने से पहले आप ज़रूर उसकी सेफ्टी को ज़रूर चेक कर लें। बाकी यूज़फुल फीचर तो है कि ये यूज़फुल फीचर है, आप इसमें शॉर्टकट्स की तरह यूज़ कर सकते हैं, मिनी मल्टीटास्किंग की तरह ये काम करता है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें बड़ी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, या फिर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक में बनाऊं तो आप मुझे Comment पर बता के कर सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना। जल्द से जल्द मेरे ट्वेंटी के होने वाले हैं तो आप फटाफट ट्वेंटी के तक जल्दी करवाएं मेरे, और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम में फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।